महाराष्ट्र में मराठा आरक्षण की मांग को लेकर चल रहा शांतिपूर्ण आंदोलन अब हिंसक हो गया है। सोमवार को बीड जिले में आंदोलनकारियों ने जमकर उत्पात मचाया, तोड़फोड़ की और आगजनी की। एनसीपी विधायक प्रकाश सोलंके का घर और विधायक संदीप क्षीरसागर के दफ्तर पर पहले पथराव किया और फिर उन्हें आग के हवाले कर दिया। वहां पर खड़ी गाड़ियों को भी जलाया गया। इसके अलावा बीड में शरद पवार गुट के एनसीपी का दफ्तर को भी आग के हवाले कर दिया गया है। जगह जगह सड़कों के बीच टायर जलाकर मराठा आंदोलनकारियों ने विरोध प्रदर्शन किया। इसके अलावा बसों में भी जमकर तोड़फोड़ और आगजनी की गई। सत्ता पक्ष हो या फिर विपक्ष, सभी नेताओं का विरोध किया जा रहा है। आंदोलनकारियों की उग्रता को देखते हुए विधायकों और सांसदों के घरों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। वहीं बीड, धाराशिव और उस्मानाबाद जिले में कर्फ्यू लगा दिया गया है। इसके अलावा बीड में तो अनिश्चितकाल के लिए धारा 144 लागू कर दी गई है। वहीं इंटरनेट सेवा को भी बंद कर दिया गया है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने आंदोलनकारियों से शांति की अपील करते हुए कहा कि सरकार मराठा समाज को आरक्षण देने के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने पिछले छह दिन से अमर अनशन कर रहे मराठा आंदोलनकारी नेता मनोज जारांगे पाटिल से अपनी सेहत का ख्याल रखने और आंदोलन को हिंसक राह पर न ले जाने की अपील की है। जवाब में मनोज जारांगे पाटिल ने शांति बनाए रखने की अपील के साथ ही आरोप लगाया कि जारी हिंसा के पीछे सत्ताधारियों का ही हाथ है। आपको बता दें कि आंदोलन के जोर पकड़ते ही सोमवार को मराठा आरक्षण से संबंधित मंत्रिमंडल की उप समिति की एक बैठक हुई थी। बैठक के बाद मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा कि ग्यारह हजार पाँच सौ तीस पुराने अभिलेखों में कुनबी जाति का उल्लेख है। जिन लोगों के दस्तावेज में कुनबी जाति का उल्लेख मिलेगा उन्हें मंगलवार से नए प्रमाण पत्र जारी करने का काम शुरू हो जाएगा। उल्लेखनीय है कि कुनबी कृषि कार्य से जुड़ा एक समुदाय है जिसे महाराष्ट्र में अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी श्रेणी के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है और इन्हें शिक्षा और सरकारी नौकरी में आरक्षण का लाभ मिलता है। सीएम शिंदे ने कहा कि मराठा समुदाय के लिए कुनबी जाति का प्रमाण पत्र कैसे जारी किया जाए, इस विषय पर एक रिपोर्ट पेश करने के लिए राज्य सरकार ने सेवानिवृत्त न्यायाधीश संदीप शिंदे के नेतृत्व में पहले ही एक समिति गठित कर चुकी है। उस समिति की प्राथमिक रिपोर्ट सरकार को मिल गई है। मंगलवार को होने वाली यानी आज होने वाली कैबिनेट की बैठक में यह रिपोर्ट पेश की जाएगी। आपको बता दें कि यह बैठक शुरू हो चुकी है। शिंदे ने कहा कि उनकी सरकार इस मामले में पूरी तरह से गंभीर है। वह आरक्षण के लिए जो भी उचित कदम होगा अवश्य उठाएगी। वहीं मराठा आरक्षण के समर्थन में अब तक दो सांसदों और विधायकों ने इस्तीफा दिया है। रविवार को हिंगोली के शिंदे गुट के सांसद हेमंत पाटिल ने अपना इस्तीफा दिया था। वहीं सोमवार को नासिक जिले के शिंदे गुट के ही सांसद हेमंत गोडसे ने इस्तीफा दे दिया है। इधर बीड जिले के गेवराई से बीजेपी विधायक लक्ष्मण पवार ने भी इस्तीफा दे दिया है। लक्ष्मण पवार ने विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर के पास अपना इस्तीफा भेज दिया है। वहीं सांसद हेमंत गोडसे ने मुख्यमंत्री शिंदे को इस्तीफा भेजा है। वहीं आपको बता दें कि कांग्रेस के भी एक विधायक ने मराठा आरक्षण के समर्थन में अपना इस्तीफा दिया है। विधायक सुरेश वरपुडकर ने इस्तीफा देते हुए कहा कि वो हर हाल में मराठा समुदाय के साथ खड़े हैं। तो कुल मिलाकर इस बार आरक्षण को लेकर मराठा समुदाय आर पार की लड़ाई की मूड में नजर आ रहा है।